नमस्कार दोस्तों, AC लेने के बारे में सोच रहे हैं तो कौन सा वाला AC लेंगे आप? वही पुराना घिसा पिटा रेगुलर Cooling वाला Model या फिर कुछ हटके कुछ लेटेस्ट हॉट एंड कोल्ड वाला Model? दोस्तों, अगर आप सोचते हैं कि भाई इंडिया में कहाँ इतनी सर्दी पड़ती है और कहाँ हम अलग से हॉट एंड कोल्ड वाला AC लें, वही रेगुलर वाला Cooling Model ले लेते हैं और थोड़े से पैसे बचा लेते हैं, तो मेरे दोस्त यह वाला वीडियो आपको पूरा और ध्यानपूर्वक देखने की ज़रूरत है। हो सकता है कि आपका जो ओपिनियन है वो बदल जाए। दोस्तों, आज का जो वीडियो है वो एक कंप्रीहेंसिव बाइंग गाइड रहने वाला है कुछ इस तरह के एसीज़ की जो हर मौसम में आपका साथ देंगे। मैंने कई सारे पॉइंट्स यहाँ पे लिख के रखे हैं ताकि कोई भी पॉइंट मुझसे मिस ना हो जाए। तो देर किस बात की है, आप लोग फटाफट से नीचे जाके लाइक और सब्सक्राइब की बटन दबा दीजिए और बात करते हैं कुछ हॉट एंड कोल्ड एसीज़ की। दोस्तों, जो हॉट एंड कोल्ड AC होता है उसे All weather AC या फिर Heat Pump के नाम से भी जाना जाता है। सबसे पहले बात करते हैं कि भाई ये वाला AC किसको लेना चाहिए। तो कुछ मेरे जैसे लोग जो वर्क फ्रॉम होम करते हैं, यूट्यूब का काम करते हैं, वॉइस ओवर्स देते हैं, दरवाजे खिड़कियां ज़्यादा खोल नहीं सकते, तो हॉट एंड कोल्ड AC ज़रूर लीजिए क्योंकि हर वेदर में ये आपका साथ देगा। फिर चाहे सर्दी रहे, गर्मी रहे, मानसून रहे, तीनों सीजन्स में ये आपको यूज़फुल रहेगा। सेंसिटिव हेल्थ वाले लोग, ओल्ड एज वाले लोग, सीनियर सिटीजन्स, अगर आपके पेरेंट्स के रूम में आप AC लगाने के बारे में सोच रहे हैं तो हॉट एंड कोल्ड वाला Model आप ज़रूर सोचिए। उसके बाद में छोटे बच्चे, ऑफ कोर्स, क्योंकि भाई जो छोटे बच्चे हैं उनको गर्मी सर्दी दोनों से प्रोटेक्शन देना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है। एलर्जीज़ वाले लोग, अगर सेंसिटिव आपकी हेल्थ है, अगर आपको बाहर का जो पोल्यूशन है, जो डस्ट है, उससे अगर आपको दिक्कत होती है, और आज हम कुछ ऐसे एसीज़ की भी बात करेंगे जिसमें तो डस्ट फिल्टर भी अच्छे वाले लगे हुए हैं, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। उसके अलावा जो ऐसे लोग हैं जो मल्टीपल अप्लायंसेस नहीं लेना चाहते, क्योंकि भाई गर्मी जनरेट करने के लिए, वार्मथ जनरेट करने के लिए Room Heater भी तो लिया जा सकता है, Cooling के लिए AC लिया जा सकता है, और मानसून्स के लिए अलग से डिह्यूमिडिफायर, और एलर्जी हो रही है तो क्या एक एयर फिल्टर ले लिया जाए। भाई अगर ये चार अप्लायंसेस के झंझट में आपको नहीं पड़ना है, अगर आपको वायरिंग के क्लटर से दिक्कत होती है तो आप एक complete hot and cold AC ले सकते हैं, इन सारे झंझट से आप दूर रह सकते हैं। आइए चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। यह हॉट एंड कोल्ड AC काम किस तरह से करते हैं, इस कंसेप्ट में काफ़ी लोगों को गलतफहमी होती है, कन्फ्यूजन होता है। लोगों को ऐसा लगता है कभी AC जो होता है वो तो रेगुलर AC होता है, साथ में उसमें हीटिंग एलिमेंट डाल देते हैं। जैसे ही आप हॉट मोड ऑन करते हैं हीटिंग एलिमेंट चल जाएगा, मतलब एक हीटर कॉइल लगी रहेगी जो गर्मी पैदा करेगी और गर्म हवा आपके AC में से आएगी। दोस्तों लेट मी टेल यू कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। थोड़ा सा बेसिक हम समझ लेते हैं। AC के अंदर दो मेन कंपोनेंट होते हैं, एक होता है आपका एवेपोरेटर कॉइल जो आपके इंडोर यूनिट में लगा होता है, एक होता है कंडेंसर कॉइल जो बाहर आउटडोर यूनिट में लगा रहता है। अब इन दोनों के बीच में दौड़ता है रेफ्रिजरेंट जिसे हम गैस कहते हैं, और ये गैस कौन दौड़ाता है? आपका कंप्रेसर। तो जनरली हम जब Cooling मोड में AC लगाते हैं तो वो क्या करता है कि जो रूम के अंदर जो हीट है, जो भी टेम्परेचर है, उसको इंडोर यूनिट से सर्कुलेट करता है। जो ब्लोअर मोटर है वो हवा को सर्कुलेट करती है। वो वाला जो हीट है उसको जो रेफ्रिजरेंट है, जो गैस है, वो अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है, जब्स कर लेता है। वो रेफ्रिजरेंट चला जाता है बाहर, और जो आउटडोर यूनिट है, जो कंडेंसर कॉइल है, उसमें उस हीट को जाके एनवायरनमेंट में डंप कर दिया जाता है। तो इस तरह से आपका AC रेगुलर Cooling करता है। अगर आप टेक्निकल ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि सर एक डिटेल है ना, बड़ा सा वीडियो बना दीजिए कि AC किस तरह से काम करता है। ओके, वापस आते हैं हमारे पॉइंट की ओर। तो हमने सीखा कि Cooling के दौरान साइकिल किस तरह से काम करता है। अब जो हॉट एंड कोल्ड AC होते हैं उनके अंदर होता है एक रिवर्सिंग वॉल्व। ये जो साइकिल चल रही है ना, जो गर्मी रूम से बाहर जा रही है, उसको ये रिवर्सिंग वॉल्व जिस तरह से नाम दर्शाता है उल्टा कर देता है। तो हॉट मोड के अंदर ये AC क्या करेगा कि बाहर जो हीट है एक्चुअली एनवायरनमेंट में, जी हाँ, बाहर अगर सर्दी भी है तो भी उस एनवायरनमेंट में हीट है until the temperature reaches absolute zero. ठीक है, साइंस की बात करने में काफ़ी मज़ा आता है, हाई स्कूल साइंस। ओके, तो ये जो AC है जब आप हॉट मोड में करते हैं तब बाहर से गर्मी ले आता है और आपके रूम के अंदर उसको स्प्रेड कर देता है, ब्लोअर के ज़रिए आपके रूम में भेज देता है। तो कोई भी हीटर कॉइल की ज़रूरत नहीं पड़ती, सिर्फ जो इंडोर यूनिट है और जो आउटडोर यूनिट है इनके रोल्स उल्टे हो जाते हैं। दोस्तों, आप में से कई सारे लोग सोच रहे होंगे कि एक हॉट एंड कोल्ड AC लिया जाए जो काफ़ी महंगा आता है। करेक्शन, इतना भी महंगा नहीं आता, कुछ अच्छे ऑप्शंस मैं आपको इस वीडियो के एंड में प्रेजेंट करूंगा, बजट ऑप्शंस भी मैंने पिक किए हैं। तो आप में से वो लोग जो सोच रहे हैं कि भाई हम महंगा हॉट एंड कोल्ड AC लें, उसके बजाय एक सस्ता सा Room Heater ले लेते हैं। Room Heater भी तो वही काम करता है। तो room heater versus hot and cold AC, इसमें फ़ायदा किसमें है? देखिए, दो बड़े डिफरेंसेस आपको रहेंगे। सबसे पहले रहेगा एफिशिएंसी। जैसे पहले हमने बात की इस AC के वर्किंग में ये बाहर से हीट लेके आता है, ना कि हीट खुद के अंदर एनर्जी को बर्न करके जनरेट करता है। तो इसका फ़ायदा ये है कि एक हॉट एंड कोल्ड AC अगर आप पूरी रात चलाते हैं तो रेगुलर आपका जो Room Heater होता है जिसमें हीटिंग कॉइल्स होते हैं, हीटिंग एलिमेंट्स होते हैं, उसके मुकाबले में कई गुना ज़्यादा एफिशिएंट होता है। अगर मुझे ऐसा कोई टेस्टिंग वीडियो मिलता है तो मैं आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आई थिंक कुछ यूट्यूबर्स ने इसको टेस्ट भी किया है, वीडियो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं। उसके अलावा सबसे बड़ा जो इसका फ़ायदा है कि ये ऑक्सीजन को बर्न नहीं करता है। जी हाँ, हम Room Heater लगाते हैं जनरली सेंसिटिव लोगों के लिए, सीनियर सिटीजन्स के लिए, पेरेंट्स के लिए, जिनकी हेल्थ पहले से ही सेंसिटिव है, और हम उनको एक ऐसा Room Heater तो बिल्कुल नहीं देना चाहेंगे जो ऑक्सीजन को खा जाएगा। जी हाँ दोस्तों, जो रेगुलर हैलोजन फिलामेंट वाले या जो इलेक्ट्रिक टाइप के Room हीटर्स आते हैं वो ऑक्सीजन को खा लेते हैं, ऑक्सीजन को किल करते हैं। लेकिन जो हमारा हॉट एंड कोल्ड AC है वो Heat Pump साइकिल को यूज़ करता है और इसमें ऑक्सीजन का डिप्लीशन कोई भी तरह का प्रॉब्लम नहीं होता। तो सेंसिटिव हेल्थ के लिए या फिर इन जनरल मैं कहूँगा सबके लिए एक हॉट एंड कोल्ड AC बहुत ही बेहतर चॉइस है, एफिशिएंसी के मामले में भी और हेल्थ के भी मामले में। आइए बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। Guys, the next point is room size, कि भाई रूम की साइज़ आपकी इतनी इतनी है तो कितने टन का AC लेना चाहिए, क्योंकि जनरली जो AC बेचे जाते हैं वो टनेज के हिसाब से बेचे जाते हैं। तो गणित बिल्कुल सिंपल है, अगर आपके रूम की साइज़ लगभग डेढ़ सौ स्क्वायर फीट तक है तब आपको वन टन का AC लेना है। जनरली मैं कहूँगा कि वन टन से नीचे आप AC ना लें, इतना ज़्यादा प्राइस में फ़र्क भी नहीं पड़ता और एफिशिएंसी में आपको मज़ा नहीं आएगा। तो मिनिमम जो है आप वन टन के साथ में जाइए, डेढ़ सौ स्क्वायर फीट तक अगर आपका रूम है तो। उसके बाद में फिर अगर 200 स्क्वायर फीट तक का आपका रूम है, अप टू 200 स्क्वायर फीट, तो आप डेढ़ टन का AC लीजिए, 1.5 टन। और आपका रूम अगर उससे भी बड़ा है, अप टू 300 स्क्वायर फीट, अगर बड़े हॉल में लगाना चाहते हैं, बड़े बेडरूम में लगाना चाहते हैं, तो आप दो टन के AC के साथ में जा सकते हैं। तो कौन सा AC लिया जाए, आइए बात करते हैं कुछ बढ़िया मॉडल्स की। दोस्तों, जो पहला AC मैंने पिक किया है वो है LG का डेढ़ ton three star hot and cold. हाँ, आज हम हॉट एंड कोल्ड AC की बात कर रहे हैं तो सब उसी तरह के रहेंगे। ये जो है लेटेस्ट 2022 Model है, 5 in 1 convertible cooling के साथ में आता है, 4 Way Swing है। अब 4 Way Swing का फ़ायदा ये रहता है कि अगर आपका रूम थोड़ा बड़ा भी है तो ये कवरेज ज़्यादा देता है। और जो फीचर्स है वो आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं, लिंक मैं आपको नीचे दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। और दोस्तों, इस तरह के वीडियोस बनाने में काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है, तो मुझे सपोर्ट करने के लिए आप नीचे गए दिए गए अफिलिएट लिंक से ही प्रोडक्ट को परचेस कीजिए। बाकी जो चीज़ें हैं वो आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। और अगर ज़्यादा डिटेल में अगर आपको इस AC के बारे में जानना है तो कुछ इस तरह का AC मैंने लास्ट ईयर परचेस किया था। रिव्यू आपको मेरे दूसरे चैनल पे मिल जाएगा, आप रिव्यू आई बटन या फिर डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं। हालांकि मेरा जो मॉडल है वो हॉट एंड कोल्ड वाला नहीं है, लेकिन हॉट एंड कोल्ड फीचर्स छोड़ के जो बाकी सारे इसके पैरामीटर्स हैं, जो परफॉर्मेंस है, उसको भी बखूबी बात हमने उस वीडियो में की है। तो कुछ इस तरह का AC आपको मिलता है, ड्यूअल इन्वर्टर कंप्रेसर है, 5 in 1 Cooling है, ओशन फिन ब्लैक टेक्नोलॉजी, मतलब जो कॉइल्स होते हैं इसमें करोजन जल्दी नहीं लगेगा। 5 year PCB warranty, very important for any kind of inverter AC जो LG यहाँ पे ऑफर कर रहा है, क्योंकि इन्वर्टर AC में सबसे पहले जो ख़राब होने वाली जो कंपोनेंट है, जो बात है, जनरली PCB जल्दी ख़राब होता है रादर देन कंप्रेसर। तो आपको इस तरह से आपको 5 ईयर का वारंटी मिल जाता है। एंटी एलर्जिक फिल्टर इसमें डला हुआ है, लिंक मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन में। कॉपर कंडेंसर है तो वो एल्यूमिनियम कंडेंसर वाला झंझट भी आपको नहीं रहेगा। आइए चलते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की ओर।
दोस्तों, जो नेक्स्ट ऑप्शन मैंने पिक किया है वो LG का बड़ा भाई है, दो टन वाला। जो फीचर्स हैं वो लगभग पिछले मॉडल की तरह ही हैं। ये वाला मॉडल आपको लगभग पचपन छप्पन हज़ार के प्राइस रेंज में मिल जाता है। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी सारी चीज़ें जो हैं वो लगभग सिमिलर ही है। 4 Way Swing है, 4 in 1 convertible cooling है। पहले वाले में 5 in 1 था, इसमें 4 in 1 है, तो एक चीज़ इसमें जो है थोड़ा सा डिफरेंट है, बाकी सब चीज़ें आपको सिमिलर मिलती हैं। आइए चलते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की ओर। दोस्तों, जो नेक्स्ट ऑप्शन मैंने पिक किया है वो है ब्लू स्टार का 1.5 Ton 4 Star रेटेड। तो AC का यूज़ अगर आपका ज़्यादा है, पूरा पूरा दिन अगर आप AC चलाते हैं तो बिजली में बचत जो है आपको देखने को मिलेगी, क्योंकि रेटिंग जो है इसकी वो पहले वाले AC के कंपैरिजन में ज़्यादा अच्छी है। बाकी लुक वगैरह काफ़ी स्लीक है, फीचर्स वगैरह बिल्कुल रेगुलर हैं, कुछ ऐसा एक्स्ट्राऑर्डिनरी आपको नहीं मिलता है। एक यहाँ पे फीचर जो है वो आपको एक्स्ट्राऑर्डिनरी मिलता है, जो कि यहाँ पे बताया गया है। इसका रिमोट जो है उसमें एक सेंसर लगा हुआ है, तो आप जहाँ पे बैठे हैं, मान लीजिए यहाँ पे बैठ के हम बात कर रहे हैं, रिमोट आपने रख दिया सामने, तो आप जहाँ पे बैठे हैं वहाँ का ये जो है टेम्परेचर चेक करेगा और आपकी ओर प्रॉपर Cooling आ रही है या नहीं ये इंश्योर करेगा। और ये जो चीज़ है इसको ब्लू स्टार कहता है आई फील टेक्नोलॉजी। बाकी जो सारे रेगुलर फीचर्स हैं वो इस AC के अंदर दिए हुए हैं, आप लिंक ओपन करके पढ़ सकते हैं। आइए देखते हैं नेक्स्ट ऑप्शन। दोस्तों, जो नेक्स्ट ऑप्शन मैंने पिक किया है वो है बजट कैटेगरी के लिए। तो जो लोग एक नॉर्मल AC के प्राइस में, जो Cooling वाला AC होता है उसके प्राइस में अगर हॉट एंड कोल्ड का मज़ा लेना चाहते हैं तो इस AC की ओर जा सकते हैं। अब यहाँ पे कुछ ज़्यादा डिटेल तो लिखा हुआ नहीं है, तो हम जो है एक दूसरे वेबसाइट पे चले जाते हैं। और ये जो AC है दोस्तों ये 4 स्टार रेटेड है और 100% कॉपर आपको कंडेंसर मिल जाता है, 4 स्टेज फिल्ट्रेशन आपको मिल जाता है, मतलब एलर्जीज़ वगैरह अगर प्रॉब्लम होता है आपको तो एयर फिल्ट्रेशन का काम ये कर सकता है। सेल्फ डायग्नोसिस इसमें डला हुआ है। बाकी अगर फीचर्स की बात करें तो आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। हाई एम्बिएंट टेम्परेचर में, मतलब ज़्यादा गर्मियों में ये काम कर लेता है। आर थर्टी टू आपको रेफ्रिजरेंट गैस जो है वो मिल जाती है, लिंक मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन में। दोस्तों, आपको इन ऑप्शन में से अगर एक भी AC पसंद नहीं आया तो आपके पास में और दो ऑप्शन है। आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके मेरा गूगल डॉक फाइल ओपन कर सकते हैं, जिसमें एक बड़ी लिस्ट आपको मिल जाती है, जिसमें कई सारे रिकमेंडेड एसीज़ के लिंक मैंने दे के रखे। अगर फिर भी आप सेटिस्फाइड नहीं हैं, नो प्रॉब्लम, आप नीचे जाके मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं और मुझसे डिस्कस कर सकते हैं कि भाई कौन सा AC आपके लिए बेस्ट रहेगा। So that's it for this neat little video guys. I hope you liked it. Take care and have a nice day.